आप सभी साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको अपनी भरी हुई शिक्षक डायरी दिखाने वाले हैं, लेकिन इसके पूर्व दोस्तों शिक्षक डायरी भरते समय किन किन बातों का ध्यान रखना है और किस प्रकार से आप अपनी शिक्षक डायरी को भरेंगे, इन सारी बातों पे आज के वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। दोस्तों, शिक्षक डायरी भरने से पहले जो सबसे पहला काम आपको करना है वो ये करना है कि अपने विद्यालय में जितने भी शिक्षक हैं उनका कक्षावार बंटवारा कर दें। तात्पर्य यह है कि हर शिक्षक को एक एक कक्षा की जिम्मेदारी दे दें और उनसे ये कहें कि आप इसी कक्षा की शिक्षक डायरी भरें। जहाँ पे शिक्षकों की संख्या कम है वहाँ एक से अधिक कक्षाएं दे दीजिए। अगर पाँच संख्या है तो प्रत्येक शिक्षक को एक एक कक्षा का बंटवारा कर दीजिए। हर संबंधित शिक्षक अपने से संबंधित कक्षा का शिक्षक डायरी भरेगा। दूसरा जो महत्वपूर्ण बिंदु है, आप लोगों के द्वारा लगातार ये सवाल पूछे जा रहे हैं कि ये शिक्षक डायरी कितने तारीख से भरी जाएगी। तो दोस्तों, मेरा जो विचार है वो यही है कि 1 जुलाई से ही इस शिक्षक डायरी को भरना उचित होगा, क्योंकि आपका विद्यालय 1 जुलाई 2021 को ही ओपन हुआ है। अब चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं अगले बिंदु की तरफ। दोस्तों, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं, सभी A R P, S R G, B E O, B S A एवं डाइट प्राचार्य कृपया ध्यान दें। बच्चे शिक्षण कार्य में संलग्न रहें एवं सभी बच्चों तक पहुंच बनाने के दृष्टिगत मिशन प्रेरणा की ई पाठशाला का पांचवा चरण दिनांक 4 जुलाई 2021। यहाँ पे आपका ध्यान आकृष्ट करना चाहेंगे कि जो पांचवा चरण है यानी फेज 5, वो 4 जुलाई 2021 को प्रारंभ हुआ है। तो ये आपकी जानकारी में होना चाहिए। कोई आपसे सवाल कर सकता है कि ये कौन सा फेज चल रहा है, तो आपको ध्यान रखना है ये पांचवा चरण चल रहा है। कब से शुरू हुआ है? 4 जुलाई से शुरू हुआ है। और इसके पूर्व में जो 28 जून से और 3 जुलाई तक जो चला है दोस्तों, ये सप्ताह जो था वो आपका चौथा फेज था। कौन सा था? चौथा फेज। तो चौथे फेज के अंतर्गत 28 जून से और 3 जुलाई तक के जो साप्ताहिक कंटेंट आपको दिए गए हैं वो चौथे फेज के अंतर्गत था। 4 तारीख से पांचवा फेज प्रारंभ हुआ है। अब दोस्तों आइए शिक्षक डायरी भरते समय किन किन चीज़ों को अपने डायरी में आपको हाईलाइट करना है, यानी उन मुद्दों को अवश्य शामिल करना है, उन बिंदुओं को देख लेते हैं जैसा कि आदेश दिया गया था। दोस्तों, जो शासनादेश था उसमें जिन बिंदुओं पर विशेषकर शिक्षकों को कार्य करना था उन बिंदुओं को आप अपनी शिक्षक डायरी में अवश्य शामिल करें, जैसा कि आपकी स्क्रीन पे मैं शेयर कर रहा हूं। यहाँ पे देखिए, शिक्षकों द्वारा मोहल्ला कक्षाओं का संचालन एवं प्रेरणा साथी के सहयोग से अधिकतम बच्चों को पठन पाठन में संलग्न करना। नीचे की तरफ दूसरा बिंदु देख सकते हैं, प्रेरणा लक्ष्य ऐप के माध्यम से छात्रों का स्पॉट असेसमेंट। और नीचे की तरफ तीसरा बिंदु देखिए, अभिभावकों से संपर्क एवं जिन अभिभावकों द्वारा बच्चों को मोहल्ला कक्षाओं में नहीं भेजा जा रहा है ऐसे परिवारों को चिन्हित कर काउंसलिंग करना।
नेक्स्ट बिंदु है प्रत्येक शनिवार को व्हाट्सएप के माध्यम से क्विज। हर सप्ताह में आपको शनिवार के दिन जो क्विज आता है उसको बच्चों के बीच शेयर करना होता है, तो ये भी महत्वपूर्ण बिंदु आप अपने डायरी में शामिल करेंगे। नेक्स्ट है प्रत्येक कक्षा और विषय के लिए साप्ताहिक कैलेंडर के अनुसार शैक्षणिक सामग्री का प्रेषण, जो आपको लगातार करना ही है। और उसके अलावा जो प्रतिदिन दूरदर्शन पर जो प्रसारित होते हैं कार्यक्रम ई कंटेंट, उसकी समय सारणी आपको इस ग्रुप में शेयर करना होता है, तो इसको भी आप अपनी डायरी में निश्चित रूप से शामिल करें। अब आइए दोस्तों दिखाते हैं कि हमने अपनी शिक्षक डायरी किस प्रकार से भरी है। दोस्तों शिक्षक डायरी हमारी आपकी स्क्रीन पे आ चुकी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने जुलाई माह से एंट्री शुरू की है और इसमें पहले सप्ताह में, जुलाई माह के पहले सप्ताह में एक तारीख से तीन तारीख के बीच की एंट्री की है, क्योंकि बृहस्पतिवार का दिन था, एक तारीख इसी दिन पड़ रहा था और एक तारीख से तीन तारीख तक विद्यालय का पहले सप्ताह में संचालन हुआ था जुलाई माह में, और इन तीन दिनों में आपने निश्चित रूप से कोई एक्टिविटीज़ की होगी, तो इस एक्टिविटीज़ को आपको अपने डायरी में एंट्री करनी होगी। तो दोस्तों आइए देखते हैं हमने क्या किया है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कक्षा तीन और चार के लिए हमने लिया है और विषय में दिया है अभिभावकों से संपर्क। तो इन तीन दिनों की डिटेल हमने यहाँ पे दी है। यहाँ पे देख सकते हैं डिटेल जो टिप्पणी है इसमें लिखा है हमने बच्चों के अभिभावकों से संपर्क किया, बच्चों से बातचीत की, साथ ही ई पाठशाला कंटेंट पर भी चर्चा की। उसके अलावा दूरदर्शन पर प्रसारित होने वाले ई पाठशाला कार्यक्रम को ग्रुप में साझा किया। तो ये काम तो आपको रोज़ करना है, दूरदर्शन पर जो प्रसारित होने वाले कार्यक्रम है इसको प्रतिदिन उस कार्यक्रम को ग्रुप में साझा करना है, तो ये हर जगह आप इसकी पर डे एंट्री कर दीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों बृहस्पतिवार के ही दिन अगला काम हमने जो किया था, अभिभावकों के मोबाइल में प्रेरणा लक्ष्य ऐप डाउनलोड कराया तथा उनके उपयोग के संबंध में बात की। इसके अतिरिक्त दीक्षा ऐप तथा रीड एलोंग ऐप के शिक्षण सामग्रियों पर चर्चा की। नेक्स्ट डे जो शुक्रवार का दिन था उस दिन हमने गतिविधि जो की है वो दिखाया है। मोहल्ला कक्षाओं के संचालन हेतु स्थान चयन पर अभिभावकों से बातचीत की, साथ ही मोहल्ला कक्षाओं में बच्चों की प्रतिभागिता सुनिश्चित करने के लिए अभिभावकों को प्रेरित किया। तो दोस्तों ये इस एंट्री इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये आदेश हो चुका था मोहल्ला कक्षाओं के संचालन का भी, तो ये दौर आपका था, इसलिए इसकी भी एंट्री आप करेंगे कि इस दिशा में आपने प्रयास किया है। शनिवार के दिन हमने क्या किया है, प्रत्येक शनिवार को होने वाले व्हाट्सएप क्विज को बच्चों के व्हाट्सएप ग्रुप में साझा किया तथा प्रतियोगिता में कैसे भाग लेना है इसका डेमो अभिभावकों को दिखाया। आप जानते हैं कि प्रत्येक शनिवार को व्हाट्सएप क्विज होता है जिसे बच्चों को करके भेजना होता है, तो अभिभावकों के मोबाइल पे शेयर करना है और बच्चों को ये काम कराना है, तो इसकी भी एंट्री हमने कर दी है। चलिए आइए नेक्स्ट पेज देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट पेज पे आप देखेंगे तो यहाँ पे हमने शनिवार के दिन ही जो दूसरी एक्टिविटीज़ की थी उसकी बात की है। हमने शनिवार को ही प्रेरणा साथी के चयन के लिए कुछ लोगों से बात की, उनमें से दो लोगों ने प्रेरणा साथी बनने के लिए अपनी सहमति दी। यहाँ पे शनिवार के ही दिन दूसरी जो एक्टिविटीज़ थी वो है अभिभावकों को दूरदर्शन पर प्रसारित होने वाले ई पाठशाला कार्यक्रम के महत्व को समझाया तथा अधिक से अधिक बच्चों को इस कार्यक्रम में, इस कार्यक्रम को टीवी पर देखने के लिए प्रेरित किया। तो ये चीज़ हमने यहाँ पे एंट्री कर दी है और इस तरह से यहाँ हमारा तीन दिन का कार्यक्रम पूर्ण हो जाता है। नेक्स्ट पेज पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जुलाई का जो दूसरा सप्ताह है, यहाँ पे देखिए दूसरे सप्ताह की हमने एंट्री की है और जो ई कंटेंट आपको शेयर किया गया था दूसरे सप्ताह में वो था पाँच तारीख से दस तारीख के लिए। तो यहाँ पे हमने डेट मेंशन कर दी है पाँच से दस के लिए दस, और यहाँ पे कक्षा तीन और चार का हमने चयन किया है। यहाँ विषय दे दिया है हिंदी, और हिंदी में जो टॉपिक दिया गया था दोस्तों इस कंटेंट में वो था हिंदी वर्णमाला की पहचान, वो चीज़ यहाँ पे एंट्री कर दी है। और इससे बच्चों के लर्निंग आउटकम क्या होंगे उसको यहाँ पे दिया है हमने, बच्चे इस गतिविधि से हिंदी के वर्णमाला की पहचान कर सकेंगे। और डिटेल में यहाँ देखिए बच्चों के व्हाट्सएप ग्रुप में दिए गए ई कंटेंट सामग्री का लिंक शेयर किया, वर्णमाला से संबंधित स्क्रीनशॉट भी ग्रुप में शेयर किया, अभिभावकों से बात कर इसे बच्चों को दिखाने के लिए फ़ोन से बात की। और गृह कार्य में भी हमने वर्णमाला का जो स्क्रीनशॉट है वर्णमाला लिख के वो बच्चों से डिमांड किया है, मांगा है, वो गृह कार्य में हमने यहाँ दे दिया है। तो एक गतिविधि यहाँ पे हमारी ये हुई। इसी दिन सोमवार को ही दोस्तों गणित विषय में जो इक्यावन से साठ तक संख्या की पहचान ये टॉपिक था ई कंटेंट का, और इससे जो लर्निंग आउटकम था वो निर्धारित किया गया था कि बच्चे इस गतिविधि से इक्यावन से साठ तक की संख्याओं को सीख सकेंगे। तो ऐसे में दोस्तों इसमें डिटेल में हमने दे दिया है कि बच्चों के व्हाट्सएप ग्रुप में दिए गए गणित विषय की गतिविधि का लिंक शेयर किया। गृह कार्य में हमने दिया कि इक्यावन से साठ तक की संख्याओं को लिखकर स्क्रीन शॉट ग्रुप में शेयर करने। तो ये दोस्तों इस तरह से नेक्स्ट पेज पे अब चलते हैं। दोस्तों इस पेज पे आप देख पा रहे होंगे कि हमने मंगलवार की भी एंट्री की है। ये चीज़ आपको नई लग रही होगी कि मंगलवार को हमने क्यों किया है। तो दोस्तों आपको बता दें कि जो ई कंटेंट शेयर किया जाता है वो सोमवार को, बुधवार को और शुक्रवार को तीन दिन किया जाता है सप्ताह में। तो ऐसे में जो सामग्री आप सोमवार को, बुधवार को और शुक्रवार को देते हैं तो उसके नेक्स्ट डे यानी कि सोमवार को जो सामग्री आपने दिया है तो मंगलवार को आपका उसका अनुसरण भी करना होता है। बुधवार को जो दिया है वो बृहस्पतिवार को अनुसरण करना होता है, शुक्रवार को जो दिया है वो शनिवार को अनुसरण उसका करना होता है। तो इस तरह से आप शैक्षिक गतिविधियां कर रहे हैं मंगलवार को भी, तो ये भी एंट्री करनी पड़ेगी कि मंगलवार को आपने क्या किया। यहाँ पे देखिए दोस्तों हमने वही शो किया है, मंगलवार के दिन हिंदी व गणित सोमवार को दिए गए कार्य। इसमें दोस्तों हमने लिखा है, मैं आज मैंने अभिभावकों से बात की तथा दिए गए कंटेंट के विषय में जानकारी ली। आधे से अधिक अभिभावक बच्चों को ई कंटेंट नहीं दिखा पाए, जिन्हें पुनः दिखाने के लिए प्रेरित किया। ई पाठशाला कार्यक्रम शेयर किया, यानी कि दूरदर्शन का जो ई पाठशाला कार्यक्रम है इसे पर डे आपको शेयर करना है। यहाँ नीचे की तरफ दोस्तों क्रियान्वयन के पश्चात शिक्षक का स्व आकलन जो है उसमें हमने टिप्पणी क्या की है, जूम करके दिखाते हैं आपको। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे अभिभावक बच्चों के प्रति उदासीन रहे, उन्हें और भी प्रेरित करने की आवश्यकता है, ये हमने टिप्पणी में अपने लिखा है, स्व आकलन में लिखा है। दोस्तों अब नीचे की तरफ देख सकते हैं, बुधवार का दिन था जिसे ई कंटेंट शेयर करना था। हिंदी विषय में जो टॉपिक था वो शब्दों के प्रथम ध्वनि की पहचान, ये टॉपिक था आपका। और लर्निंग आउटकम था बच्चे किसी भी शब्द के प्रथम ध्वनि को पहचान सकेंगे। ये हमारा लर्निंग आउटकम था इसमें, तो डिटेल में हमने दे दिया। और ठीक इसी तरह से गणित को इकसठ से सत्तर तक की संख्या की पहचान ये टॉपिक था और लर्निंग आउटकम बच्चे इकसठ से सत्तर तक की संख्याओं की पहचान कर सकेंगे। तो इस तरह से दोस्तों इसमें डिटेल में हमने दे दिया है। दिए गए विषय हिंदी गणित के गतिविधि लिंक को व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर किया और यहाँ पे गृह और ई पाठशाला के भी हमने जिक्र कर दिया है। ई पाठशाला कार्यक्रम को भी हमने शेयर किया है। गृह कार्य में हमने दे दिया है कुछ शब्द देकर उनके प्रथम ध्वनि को लिखकर स्क्रीनशॉट भेजने को कहा, ये हमने गृह कार्य में दिया है। गणित में क्या दिया है, इकसठ से सत्तर तक की संख्याओं को लिखकर स्क्रीनशॉट भेजने को कहा है ग्रुप में। तो इस तरह से दोस्तों हमने गृह कार्य भी दिया, टॉपिक आप देख सकते हैं। और ठीक इसी प्रकार से हमने बृहस्पतिवार को कौन सा इसका अनुसरण किया किस प्रकार से, तो हिंदी और गणित विषय में हमने अनुसरण किया। बुधवार को दिए गए कार्य हमने इसमें लिखा है और डिटेल में दिया है कि आज अभिभावकों व बच्चों से मोबाइल से बात की तथा प्रगति जानी। बच्चों को जिस स्थान पर विषयगत अवरोध हो रहा था उसे दूर किया। ई पाठशाला के कार्यक्रम को शेयर किया, यानी बृहस्पतिवार को भी आपको ई पाठशाला कार्यक्रम जो दूरदर्शन पर प्रसारित होने वाले हैं वो आपको पर डे शेयर करना है। तो इस तरह से दोस्तों पर डे का हमने बनाया है। आप मेरे पेजेस को देख सकते हैं किस प्रकार से हमने बनाया है, वीडियो पॉज करके देख लीजिएगा। और हमने कोशिश की है कि जो भी संभावित चीज़ें हों, जो ज़रूरी चीज़ें हों, उसकी एंट्री हम इसमें कर सकें और वो प्रयास हमने आपके सामने किया है। आप अपने हिसाब से अपने बुद्धि विवेक से बात कर सकते हैं, अपनी एंट्री कर सकते हैं, इसमें आप स्वतंत्र हैं। हमको जो सही लगा है वो हमने इसमें कर दिया है। दोस्तों यहाँ पे आप लास्ट पेज हमारा देख सकते हैं, ये दो आठ दो हज़ार इक्कीस से सात आठ दो हज़ार इक्कीस यानी जो ई कंटेंट आज से शुरू होना है उसकी हमने एंट्री यहाँ से शुरू कर दी है। बाकी हमारी चीज़ें यहाँ पूर्ण हो चुकी हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर किसी प्रकार की क्वेरी हो तो निश्चित रूप से कमेंट सेक्शन में क्वेरी कर सकते हैं। यदि मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।